हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Free Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल ज़रूर सिलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन की बात करें, ऑलरेडी तीन इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड हो चुके हैं। यस, सुबह भी एक वीडियो यहाँ पे अपलोड हो चुका था, तो ज़रूर तीनों वीडियो को स्टडी कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो चले दोस्तों, फिलहाल तो अभी इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले एक बहुत ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को। एंड अगर देखा गया तो आपको पता है हम लोग पहले बिजनेस को कवर करने की कोशिश करेंगे एंड उससे रिलेटेड कौन से शेयर्स को स्टडी करना चाहिए वो भी पॉइंट मैं आप लोगों के सामने रखूंगा। एंड एज यूजुअल डिस्क्लेमर लेकर ही चलना, कोई रिकमेंडेशन नहीं, क्योंकि जो एकदम ही बिगनर होते हैं वो क्या कर लेते हैं, ऐसा वीडियोस वीडियोस देखकर भाई मोटिवेट हो जाते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी यहाँ पे करना नहीं है, ठीक है। तो चलिए एक एक चीज़ों को अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। एंड जैसे मैंने कहा कि इन स्टॉक्स को आप लोगों ने भी स्टडी करना है, ठीक है। शेयर मार्केट मजाक नहीं है, काफ़ी चीज़ें डिटेल में हम लोग को पढ़ना यहाँ पे पड़ती है। सो दोस्तों, अगर देखा गया तो कौन से सेक्टर से रिलेटेड बात होने वाली है, केमिकल सेक्टर के बारे में। यस, देखिए केमिकल सेक्टर ना काफ़ी बड़ा सेक्टर है, ठीक है। अलग-अलग टाइप के आप लोगों को केमिकल्स वाले जो कंपोनेंट्स से रिलेटेड काम करने वाली, कंपाउंड से रिलेटेड काम करने वाली कंपनी आप लोगों को देखने को मिल जाएंगी। और दोस्तों एक ऐसा मतलब बोलते हैं ना केमिकल का टाइप है जो कि बहुत सारे फ्यूचर ओरिएंटेड जो बिजनेस है ना उनके लिए मतलब वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। मतलब अगर देखा गया तो एक ऐसा केमिकल का कंपाउंड है जो कि हम लोग को इलेक्ट्रिक व्हीकल में इस्तेमाल होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। मैं आऊँगा उसके ऊपर डिटेल में, ये एक पॉइंट हो गया। Then solar panel की भी अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो वो केमिकल का जो कंपाउंड है वो Solar पैनल में भी इस्तेमाल यहाँ पे किया जाता है। नेक्स्ट Semiconductor की भी अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो यस Semiconductor में भी वो केमिकल का कंपाउंड इस्तेमाल यहाँ पे होता है। नेक्स्ट Green Hydrogen की भी अगर हम लोग बात करें, अभी इसके पहले का वीडियो आप लोगों ने देखा होगा, तो Green Hydrogen में भी अगर देखा गया तो उसका इस्तेमाल होता है। एंड 5G की भी अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो 5G में भी उस केमिकल के कंपाउंड का इस्तेमाल यहाँ पे होता है। मतलब आप अंदाज़ा लगा सकते हो दोस्तों कि एक ऐसा केमिकल का कंपाउंड है जो कि ये फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं, उनमें ज़बरदस्त तरीके से ये केमिकल का कंपाउंड यहाँ पे इस्तेमाल होता है। सो ये कौन सा कंपाउंड है, तो दोस्तों ये वाला कंपाउंड आप लोगों के सामने यहाँ पे आ चुका है जो कि है फ्लोरोपोलीमर। यस दोस्तों, फ्लोरोपोलीमर की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, ये काफ़ी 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट केमिकल कंपाउंड हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है, जो कि इन सब में 5G की बात करें, Semiconductor की बात करें, इलेक्ट्रिक व्हीकल की बात करें, ठीक है, तो उसमें ये इस्तेमाल होते हुए हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। Solar पैनल की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, तो ये बेसिकली है क्या, ये जो फ्लोरोपॉलीमर की अगर हम लोग बात करें, अगर आप इस चैनल को रेगुलरली फॉलो करते हो तो इसके ऊपर भी मैंने दो तीन वीडियोस तो बनाकर यहाँ पे रखे हुए हैं, ठीक है। तो इसका एकदम ही सिंपल एग्जाम्पल अगर लेना है तो ये सबसे एकदम सिंपल एग्जाम्पल होता है नॉन स्टिकी जो हम लोग को पैन देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो ये जो नॉन स्टिकी पैन होता है ना दोस्तों, उसमें पूछ लेना कि उसका, उसमें किसका कोटिंग लगाया जाता है, तो वो दोस्तों होता है फ्लोरोपॉलीमर का कोटिंग। अभी आप बोलोगे कि क्या बोलने की कोशिश कर रहे हो। सो अगर आप यहाँ पे देखोगे जो ये पैन होता है ना दोस्तों, अगर आप इसको पानी में रख दो, कुछ ख़राब होता है क्या? नहीं। बर्फ़ में रख दो, ख़राब होगा? नहीं। उसको बर्न करो, ठीक है, इसके अंदर कुछ तो आप सब्जी वब्जी डालो, ठीक है, ऑयल बिल डालो, ठीक है, तो ऑयल कैसा फ्लोट करता है आप लोगों ने देखा होगा, या फिर आप नीचे से उसको बर्न करो, ठीक है, क्या वो जलता है नीचे से? क्या आग लग जाती है ऐसे नीचे से काला काला हो जाता है क्या? नहीं होता है। क्यों? क्योंकि यही दोस्तों फ्लोरोपॉलीमर की अगर हम लोग बात करें तो उसका लेयर, उसकी कोटिंग हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाती है। तो बेसिकली अगर मैं बात करूँ ना, ये फ्लोरोपॉलीमर क्या होता है, ये एक ऐसा कंपाउंड है दोस्तों, ठीक है, जो कि एकदम से मतलब देखा गया ना, उन चीज़ों को क्या किया जाता है कि अगर आप ओवर हीट भी कर लेते हो ना, ओवर हीट, तो भी वो फ़र्क यहाँ पे नहीं पड़ता है, ख़राब नहीं होता है। या फिर अगर आप कह सकते हो कि एकदम ही अगर ठंड रहेगी, ठीक है, तो भी अगर देखा गया तो उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। मतलब वो एक्सट्रीम किसी भी सिचुएशन में सर्वाइव करते हुए देखने को मिल जाता है। फ्लोरोपॉलीमर की अगर बात करें तो, ठीक है, एकदम माइनस में भी अगर चला गया टेम्परेचर तो भी फ़र्क यहाँ पे नहीं पड़ेगा, और एकदम प्लस भी अगर चला गया एकदम ही हायर लेवल डिग्रीज पे भी सेल्सियस, तो भी वो इस चीज़ को झेल पाता है। इसीलिए अगर आपने देखा होगा इलेक्ट्रिक व्हीकल की बात करें, बैटरीज की बात करें, Semiconductor की बात करें, ठीक है, गाड़ी के अंदर लगता है एकदम एक्सट्रीम हीट हो जाती है, सो वो वहाँ पे पिघलना नहीं चाहिए। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें Solar पैनल की बात करें, ठीक है, एकदम से डायरेक्टली सूरज की रोशनी उसके ऊपर यहाँ पे गिर जाती है भाई, उसके पीछे जो लेयर होता है ना वो फ्लोरोपॉलीमर का होता है, ठीक है, वरना भाई Solar जल जाएगा पूरी तरीके से। तो ये चीज़ें हम लोग को होते हुए देखने को नहीं मिल जाती है बिकॉज उसका लेयर हम लोग को देखने को मिल जाती है, उसकी कोटिंग देखने को मिल जाती है। एंड इसीलिए दोस्तों ये जो केमिकल का जो कंपाउंड है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या कर लेता है, रोल प्ले यहाँ पे करता है। मुझे ऐसा लगता है कि आपको थोड़ा सा एक बिजनेस का अनुमान यहाँ पे लग चुका होगा, क्योंकि 10 मिनट के बिजनेस मतलब वीडियो में मैं इतनी चीज़ें यहाँ पे कवर कर सकता हूँ। बट जैसे मैंने वीडियो की शुरुआत में ही आप लोगों को बताया क्या कि अभी हम लोग शेयर्स के ऊपर जाने वाले हैं, एंड अगेन रिमाइंडर देना चाहूँगा कि डिस्क्लेमर के साथ कि भाई ये कोई रिकमेंडेशन यहाँ पे नहीं है, आप ज़रूर इन कंपनीज को स्टडी कीजिए। जिस वक्त आपको बिजनेस समझ में आ जाएगा आप शेयर मार्केट में काफ़ी अच्छा एक लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न्स ज़रूर यहाँ पे निकाल सकते हो। सो, अभी हम लोग क्या करने वाले, ऐसे फ्लोरोपॉलीमर में काम करने वाले केमिकल की कंपनियां हैं उनको हम लोग स्टडी करने की कोशिश करेंगे, जिसमें पहली कंपनी है दोस्तों Gujarat fluorochemical. Yes, Gujarat Fluorochemicals की अगर हम लोग बात करें तो फ्लोरोपॉलीमर में इनका 60% से ज़्यादा का हम लोगों को परफॉर्मेंस देखने को मिल जाता है। साल भर में क्या परफॉर्मेंस है? कुछ खास नहीं, 5.74 मतलब कुछ भी। साल भर में होता ही क्या है शेयर मार्केट में, कभी लक अच्छा होगा तो भाई 20-30% बन गए, वरना यूजुअली तो डाउन ही पकड़ कर चल लेते हैं। हाँ, पाँच पाँच साल में अच्छा परफॉर्मेंस रहता है। सो पाँच साल का परफॉर्मेंस क्या है, 334% के रिटर्न्स।
सो डेफिनेटली हम कह सकते हैं कि चलो अच्छे रिटर्न्स तो देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। तो गुजरात फ्लोरो की बात करें तो एक काफ़ी डिसेंट कंपनी है। रिजर्व्स भी देख सकते हो, साढ़े तीन हज़ार, चार हज़ार दो सौ, पाँच हज़ार पाँच सौ करोड़ की रिजर्व्स है। कर्जे की बात करें, कर्जा होना पाप होता है क्या? नहीं, बट प्रोवाइडेड आप उसका सही ढंग से इस्तेमाल करो, बिजनेस को बढ़ाओ, अर्निंग्स बढ़ाओ, प्रॉफिट बढ़ाओ, ठीक है। सो अगर आप देखोगे लॉन्ग टर्म बोरिंग अभी क्या चल रहा है, 173 करोड़, इसके पहले चार तीन सौ में था, चलो ठीक है। शॉर्ट टर्म बोरिंग साल भर की इसमें 1200 करोड़ है, तो उसी में सेटअप होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। And what about cash and cash equivalent, लगभग 150 करोड़ के आसपास का कैश देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ये जो कंपनी है 2018 में ही हम लोग को स्टार्ट होते हुए देखने को मिली थी। एंड इसका अर्लियर नेम अगर हम लोग देखोगे तो आइनॉक्स फ्लोरोकेमिकल लिमिटेड करके हम लोग को देखने को मिलता था, जो कि आइनॉक्स ग्रुप की कंपनी है, जो कि एक बहुत बड़ा ग्रुप है, ठीक है। सो डेफिनेटली हम यहाँ पे कह सकते हैं डीमर्ज होते हुए हम लोग को देखने को मिला था और अलग से सेपरेट एंटिटी बनते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। एंड फ्लोरोपॉलीमर में ये कंपनी ज़बरदस्त तरीके से हम लोगों को काम करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो डेफिनेटली हम यहाँ पे कह सकते हैं कि इनका जो परफॉर्मेंस है, मतलब एक्सपोर्ट भी हम लोग को होते हुए देखने को मिल जाता है एशिया, जापान, अमेरिका, यूरोप में। तो इस पॉइंट को भी आप लोग नोट करके यहाँ पे चल सकते हो। मार्केट कैप की बात करेंगे तो छोटी कंपनी है भाई, मिड साइज की कंपनी है, थर्टी फोर परसेंट का मार्क, थर्टी फोर थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो कंपनी का पीएनएल कैसे रहेगा, तो कंसिस्टेंसी में थोड़ी दिक्कत रह सकती है, कंपनी छोटी है तो, तो नेट प्रॉफिट कभी 1200 का, कभी 189 का, कभी माइनस में चला गया, फिर वापस 700 प्लस यहाँ पे आ गया, फिर 1300, फिर 600 नीचे। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये काफ़ी रिस्की टाइप का स्टॉक है, ठीक है। ऐसा ही नहीं होता है कि भाई किसी भी स्टॉक में जाके पैसा लगा दिया करके आप कहाँ पे जा रहे हो, इससे आपको एक अनुमान लग जाता है कि भाई हाँ इसमें हम लोगों को ऐसा भयंकर रोलर कोस्टर राइड देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। तो वो झेलने की क्षमता होनी चाहिए, वो राइड में बैठने के बाद नहीं चिल्लाने का, पहले से ही पता होना चाहिए कि भाई वो राइड कैसी है करके, ये खतरनाक राइड है, ठीक है। तो ये एक पॉइंट हम लोग को देखने को मिल रहा है। कंपनी बुरी नहीं है बट उनका बिजनेस नेचर टाइप ही थोड़ा सा टफ है। 64% अप्रॉक्स प्रमोटर के पास है, 4 से 5% एफ एस, साढ़े सात परसेंट के आसपास डी एस एंड पब्लिक के पास 23%। सो अगर आप चाहो तो इस कंपनी को क्या कर सकते हो, अपने हिसाब से स्टडी कर सकते हो, रिकमेंडेशन कोई नहीं है। नेक्स्ट कंपनी है दोस्तों जो कि फ्लोरोपॉलीमर में भी अपना अच्छा योगदान देती है, वो है Navin Fluorine International limited. Yes, ये वही कंपनी जो कि पिछले एक साल में लगभग 25 से 30% हम लोग को डाउन देखने को मिले। इसके पीछे का रीज़न बहुत ही सिंपल है, एक व्यक्ति जिन्होंने इस कंपनी को काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पे चलाया था, 5 साल में लगभग 500% के आसपास रिटर्न्स के और लेकर गए थे, उन व्यक्ति ने क्या कर दिया, कंपनी से रिजाइन कर दिया। रिजाइन करते वक्त उन्होंने कोई ये डेरोगेटरी रिमार्क नहीं लगाया कि कंपनी में कोई गड़बड़ है, हमें काम करने नहीं देते, बट हम कह सकते हैं हर एक की अपनी अपनी चाह होती है कि भाई ज़्यादा पैसा मिले करके, वही एक रीज़न होता है। वो शायद से नहीं मिला होगा तो वो दूसरे कंपनीज पे स्विच कर लेते हैं। वही हम लोग को चीज़ें होते हुए देखने को मिली। और जिन लोगों ने उस एक व्यक्ति के चलते, आर विलिंग जी की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, सो वो व्यक्ति थे, इसलिए काफ़ी सारे लोगों ने पैसा लगाया था, इसलिए स्टॉक भाग रहा था। अभी वही व्यक्ति यहाँ पे इस कंपनी में नहीं रहे, तो उसके बाद काफ़ी सारे लोगों ने, बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस ने पैसा निकाले, इसीलिए कंपनी नीचे आते हुए देखने को मिले। बिजनेस खराब नहीं है बट उसी टाइप का व्यक्ति वापस रिप्लेस करके लाना ये काफ़ी मतलब एक टफ पार्ट होता है किसी कंपनी के लिए, खास करके एक ऐसी कंपनी जो कि एक व्यक्ति के चलते अच्छी भागी है तो उनके लिए काफ़ी टफ रहता है। इसका बेस्ट एग्जांपल है कोटक महिंद्रा बैंक भी। कोटक महिंद्रा बैंक में जैसे पता चला उदय कोटक जी अभी स्टेप डाउन होने वाले हैं, तो उसके बाद तो भाई वो तो बैंक ही हम लोग को फ्लैट चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। तो Navin Fluorine कंपनी खराब नहीं है, बैलेंस शीट भी एकदम स्ट्रांग है, 2100 करोड़ के रिजर्व से, लॉन्ग टर्म बोरिंग जीरो है, शॉर्ट टर्म बोरिंग यहाँ पे जीरो है। कोई बिजनेस में कोई इंटरनल दिक्कत वैसी नहीं है कि कोई फ्रॉड गड़बड़ हुआ है करके, बट येस उतना पावरफुल इंसान को लेकर आना एंड उसके बाद नंबर्स को इंप्रूव करना ये काफ़ी बड़ा चैलेंज रहने वाला है। तेरह करोड़ के आसपास का कैश भी देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो Navin Fluorine की अगर हम लोग बात करें, रेफ्रिजरेशन गैसेस में भी ये कंपनी काम करती है, पंद्रह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप देखने को मिल रहा है। पीएनएल की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो पीएनएल भी आप यहाँ पे देख सकते हो, काफ़ी यहाँ पे उथल पुथल हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। बट उसके बाद सौ, फिर वन फिफ्टी, वन एटी, फिर दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ, अभी सवा तीन सौ, साढ़े तीन सौ के रेंज में कंपनी का नेट प्रॉफिट जाते हुए देखने को मिल चुका है। एंड अर्निंग भी हम लोग को पचास के ऊपर साठ सत्तर के रेंज में देखने को मिल रहा है। देन शेयर होल्डिंग पैटर्न भी काफ़ी डिसेंट है, अट्ठाईस परसेंट प्रमोटर है, इंस्टीट्यूशंस भी सोलह परसेंट है, अट्ठाईस परसेंट डी आई है, पब्लिक के पास भी छब्बीस परसेंट है। सो एज सच कोई डरने की जरूरत नहीं है। सो आप चाहो तो इसको स्टडी कर लें। तीसरी कंपनी है दोस्तों S R F limited. So S R F भी साल भर में इतना कुछ खास नहीं है, ठीक है, छः सवा छः परसेंट काफ़ी वॉलेटाइल रहा ये स्टॉक। केमिकल में थोड़ी सी दिक्कत है, बट उसके बाद आप देख सकते हैं पाँच साल के returns four twenty nine percent plus के रिटर्न से, इंक्लूडिंग कॉर्पोरेट एक्शन भी यहाँ पे हुआ था, ठीक है। तो ये कंपनी भी अलग-अलग चीज़ें में हम लोग को काम करते हुए देखने को मिल जाती है। लगभग 9000 करोड़ के रिजर्व से, लॉन्ग टर्म बोरिंग 1700 करोड़ के, इसका अर्थ ये नहीं कि खराब है करके कर्जे को अच्छे तरीके से इस्तेमाल करते हैं। शॉर्ट टर्म 1300 है। And what about the cash and cash equivalent, 535 crore का कैश देखने को मिल रहा है। 1970 से ये कंपनी स्टार्ट यहाँ पे हो चुकी है। इस कंपनी को पहले हम लोगों ने कवर किया था, तब ये छः से सात हज़ार करोड़ का मार्केट कैप के आसपास थी। एंड अभी इसका मार्केट कैप कितना है पता है आपको? Seventy five thousand crore. Yes, ten x वहाँ से स्टॉक हो चुका है। ऑब्वियसली मैं पिछले तीन से चार साल की बात करूँ, अगर आप मेरे पुराने वीडियोस देखोगे तभी भी शेयर प्राइस आपको इसका समवेयर अराउंड 2000 के आसपास देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। अगर मुझे वो पुराना वीडियो मिला तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। मार्केट कैप चेक कर लेना भाई, शेयर प्राइस को चेक मत कर लेना, वरना वो शेयर प्राइस को चेक करके उनको लगता है कि अरे भाई कंपनी तो चली नहीं करके, तो ऐसा नहीं होता है। मार्केट कैप के हिसाब से हम लोग को एक अनुमान लग जाता है। तो इस कंपनी के भी अगर पीएनएल की बात करें तो अच्छा परफॉर्मेंस रहता है, 1800, 2100, अभी 1400 करोड़ के नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। हर किसी को पता है थोड़ा सा केमिकल सेक्टर डाउन देखने को यहाँ पे मिल रहा है, बट वो एक्सटर्नल इशू है। 50% प्रमोटर है, रेस्ट 50% में 19% से ज़्यादा F I S, fourteen and half percent D S, public के पास 15%। सो इस कंपनी में भी share holding pattern well balance level पे देखने को मिल रहा है। और ये कंपनी सिर्फ फ्लोरोपॉलीमर में नहीं भाई, और भी अलग-अलग चीज़ों में ये कंपनी हम लोग को काम करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है। पैकेजिंग फिल्म्स की अगर हम लोग बात करें, टेक्सटाइल की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, एल्यूमिनियम फॉइल्स की अगर हम लोग बात करें तो ये भी कंपोनेंट्स हम लोग को इनमें देखने को मिल जाते हैं। सो बताने का मकसद क्या है दोस्तों, अगर केमिकल सेगमेंट में अगर आप स्टडी करना चाहते हो तो इन कंपनीज को भी ज़रूर स्टडी करना। मैं अगेन रिक्वेस्ट कर रहा हूँ क्योंकि काफ़ी सारे लोग बिगिनर भाई वो तो टाइम पास समझते मार्केट को, चलो जाके खरीद लेते कुछ भी। तो ऐसे लोग सौ का शेयर अगर नब्बे भी आ जाते हैं ना भाई, वो पैनिक मच जाते हैं उनमें, क्यों? क्योंकि बिजनेस कुछ पता नहीं, खुद से डिसीजन कोई लिया नहीं, मोटिवेट होकर कुछ भी कर लेते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, बिजनेस को पढ़ना है, एनुअल रिपोर्ट्स को पढ़ना है। काफ़ी लोग पूछते हैं सर आपको कैसे पता चलता है ये सारी चीज़ें, जाओ कंपनी के एनुअल रिपोर्ट ओपन करो, आपको पता चल जाएगा, सब कुछ लिखा हुआ रहता है। जितना हो सके कंपनी अपने बारे में अच्छा बात बताने की कोशिश करती है शेयर होल्डर को कि देखो हमारा जो केमिकल का ये जो कंपाउंड है वो आने वाले समय में कितना इसका डिमांड रहेगा, ठीक है। 5G की बात करें, Semiconductor की बात करें, सब कुछ इसके ऊपर ये रिलाई यहाँ पे रहने वाले करके ये खुद आप लोगों को बताएंगे, ठीक है। एंड उससे आप लोगों को एक अनुमान लग जाता है, फिर आप लोगों ने डिटेल में स्टडी करनी होती है, फिर कंपनी के बैलेंस शीट पीएनएल देखना होता है, सारी चीज़ों को चेक करना होता है, ठीक है। एंड उसके बाद अकॉर्डिंगली डिसीजन लेना होता है। इतना सिंपल नहीं होता है, वो बाय बटन दबाना सिंपल है, बट लॉजिक के साथ बाय बटन दबाकर उसके बाद होल्ड करना लॉजिक के साथ, ये सबसे टफ काम होता है। सो जितना हो सके मैंने मेरे साइड से आप लोगों को सारी चीज़ें सिखा ली है। आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो आप इसको जरूर like as well as share भी कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।